नमस्कार दोस्तों, आप सभी दर्शक मित्रों का हमारे चैनल 100 प्रतिशत होम सॉल्यूशन टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको एक बेहतरीन जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, प्रकृति के खजाने में ऐसी अनगिनत और असीमित जड़ी बूटियाँ हैं जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती। कई जड़ी बूटियाँ तो हमारे आसपास में होती है, हम जिसे रोज देखते हैं, लेकिन इसकी जानकारी हमारे पास न होने के कारण हम इसे कचरा समझ लेते हैं। प्रकृति की कोई भी चीज़ बेकार नहीं होती, ये अपने आप में विशेष होती है। तो दोस्तों, ऐसी ही एक जड़ी बूटी है जंगली गोभी, जो आपने अवश्य ही कहीं ना कहीं देखी होगी, लेकिन इसकी पहचान न होने के कारण आप इसे बेकार समझते होंगे। लेकिन ये जड़ी बूटी बेकार नहीं है, इसमें विशेष प्रकार के औषधीय गुण पाए जाते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में हम एक एक करके पूरे फायदे आपको बताएंगे, लेकिन इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ ही वीडियो को भी साथ में लाइक कर दीजिए और इस जानकारी को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आपके और भी दोस्त इसके बारे में जानकारी ले सके। इस जड़ी बूटी को जंगली गोभी के नाम से जानते हैं। जंगली गोभी का पौधा जमीन पर फैलता है और घास फूस के साथ उत्पन्न होता है। लेकिन दोस्तों, इस पौधे को घास फूस समझने की भूल बिल्कुल न करें। ये पौधा अपने गुणों से इतना मूल्यवान है कि ये हजारों नहीं लाखों बीमारियों को दूर करता है। इसके पत्ते को तोड़ने पर पीले रंग का दूध निकलता है और ठंडी प्रकृति की होती है, इसीलिए पारे को जमा देती है। ये मनुष्य जीवन की कई बीमारियों को नेस्त नाबूद करती है। तो दोस्तों, जान लीजिए इसके गुणों को। आज मैं आपको इसकी पूरी जानकारी दूंगा। ये एक प्रकार का शाकीय पौधा है। इसकी सब्जी बनाकर खाने से पेट के रोगों में फायदा होता है। बवासीर होने पर भी ये बहुत लाभकारी पौधा है। ये जड़ी बूटी रक्त विकारों का शमन करती है और रक्त शुद्ध करती है। इसकी सब्जी का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से रक्त शुद्ध हो जाता है। इसके पत्रों में ताम्र अधिक मात्रा में होता है, इसलिए कोई इसे ताम्रपर्णी भी कहते हैं। सफ़ेद दाग की बीमारी में इस बूटी का उपयोग करने से फायदा महसूस होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में ताम्र होता है। ये त्वचा के रंग को वापस लाने का काम करता है। दोस्तों, ये अर्श और बवासीर में ज़बरदस्त काम करती है। जिन लोगों को बवासीर की बीमारी है, बवासीर में खून आ रहा हो तो ऐसी स्थिति में इस पौधे को जड़ सहित उखाड़ ले, साफ पानी से धोकर इसके पत्तों का रस निकाले और 10 से 15 ml की मात्रा में सेवन करें। इसके अलावा इसे सुखाकर भी आप प्रयोग में ले सकते हैं। इस पौधे को सुखाकर काढ़ा बनाकर 20 से 30 एमएल की मात्रा में कुछ दिन लगातार पीने से बवासीर में खून आने की समस्या बंद हो जाती है। इसकी पत्तियों की सब्जी बनाकर खाने से पेट में गैस और कब्ज नहीं बनता। इसके अतिरिक्त इसका एक और भी प्रयोग है पेशाब संबंधी समस्या में। अगर किसी को पेशाब संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या हो, पेशाब रुक रुक कर आता हो या पेशाब में किसी भी प्रकार की जलन हो रही हो तो इसका प्रयोग जरूर करें। कुछ ही दिनों में पेशाब संबंधी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। ये जड़ी बूटी का गुणधर्म विषनाशक होता है। इस बूटी का कुछ दिनों तक लगातार प्रयोग करने से शरीर में बढ़े हुए टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं और खून साफ हो जाता है। इसकी सब्जी का सेवन करने से पेट साफ रहता है और पेट की कई बीमारियां दूर होती है। अगर दांतों में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो तो इसकी जड़ों को साफ करके दांतों से चबाए, कुछ ही समय में दांतों का दर्द दूर हो जाता है। ये विषनाशक पौधा बिच्छू के जहर में भी उपयोगी होता है। बिच्छू के काटने पर इस पौधे की जड़ और इसके पत्तों को दोनों को साथ में पीसकर अच्छी तरह कल्क बनाकर उस स्थान पर लगा दे। कुछ ही समय में बिच्छू का जहर धीरे धीरे उतरने लगता है। दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है इसके बारे में कि इसकी जड़ को हाथों की भुजाओं में बांधने से बिच्छू काटता नहीं। ये जड़ी बूटी खांसी में भी बहुत लाभकारी होती है। अगर किसी को खांसी की समस्या है तो इस पूरे पौधे का रस निकालकर साथ में शहद मिलाकर पिला दे। कुछ ही दिनों में खांसी की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इस पौधे के पत्तियों में जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं। अगर इस पौधे की पत्तियों का रस निकालकर या कल्क बनाकर घाव पर लगाते हैं तो घाव भी शीघ्र भरने लगते हैं। ये जड़ी बूटी बहुत चमत्कारिक है। अगर किसी को बुखार या ज्वर है तो इसकी जड़ को ले ले और इसे गले में माला की तरह पहने और इसके साथ ही इसके पत्तों का रस निकालकर 15 से 20 मिली की मात्रा में कुछ दिनों तक सेवन करें या इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर चाय की तरह पीने से भी ज्वर या बुखार उतर जाता है। ये जड़ी बूटी पेट की कब्ज को दूर करती है, शरीर की गर्मी को दूर करती है और रक्त विकारों को मिटाकर रक्त को शुद्ध करती है। तो दोस्तों, इस जंगली गोभी की जानकारी को अपने दोस्तों तथा मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहे और खुश रहे।